लोकसभा चुनाव की वोटिंग प्रक्रिया अपने चौथे चरण में प्रवेश कर चुकी है। इस चरण में 10 राज्यों की छियानवे सीटों पर चुनाव लड़ रहे 1717 प्रत्याशियों के भाग का फैसला जनता ईवीएम में कैद कर रही है। यूपी में भी दो करोड़ सैंतालीस लाख के करीब वोटर्स अपने मताधिकार का इस्तेमाल कर रहे हैं। इस चौथे चरण में मध्य यूपी की तेरह संसदीय सीटों पर चुनाव हो रहा है। इसके साथ ही शाहजहांपुर जिले की ददरौल विधानसभा सीट है, जिसके लिए उपचुनाव इस हो रहा है, उसके लिए भी वोटिंग हो रही है। चौथे चरण में उत्तर प्रदेश की जो सीटें शामिल हैं उनमें उनके नाम हैं शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, धौरारा, सीतापुर, हरदोई, मिश्रिख, उन्नाव, फर्रुखाबाद, इटावा, कानपुर, अकबरपुर, बहराइच और कन्नौज संसदीय सीट। साल 2019 में जब आम चुनाव हुए थे तो इनमें से सभी सीटें बीजेपी के खाते में दर्ज हुई थीं। यहां विपक्षी दलों का खाता तक नहीं खुल सका था। आइए सिलसिलेवार नजर डालते हैं इन संसदीय सीटों पर, इन पर लड़ रहे जो प्रत्याशी हैं उनके बारे में, यहां के समीकरणों के बारे में। शाहजहांपुर सीट के बारे में बात करते हैं। बरेली से जुड़ा हुआ ये जिला है। यहां के ददरौल विधानसभा सीट पर भी उपचुनाव हो रहे हैं। दरअसल पिछले साल दिसंबर के महीने में बीजेपी के जो विधायक हुआ करते थे मानवेंद्र सिंह, लंबी बीमारी के बाद उनका निधन हो गया। उनके निधन की वजह से रिक्त हुई इस सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं और इस उपचुनाव के लिए बीजेपी ने दिवंगत विधायक यानी मानवेंद्र सिंह के बेटे अरविंद सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया है। तो उनसे मुकाबला करने के लिए समाजवादी पार्टी ने पूर्व मंत्री अवधेश वर्मा को चुनावी मैदान में उतारा है और बीएसपी ने सर्वेश मिश्रा उर्फ धांधु उनको अपना प्रत्याशी बनाया है। अब बात करते हैं यहाँ की लोकसभा जो चुनाव हो रहे हैं उसकी। तो इस सुरक्षित संसदीय सीट पर बीजेपी ने फिर से अपने सिटिंग एमपी सांसद बीजेपी के अरुण सागर उनको चुनावी मैदान में उतारा है। उनसे मुकाबले के लिए समाजवादी पार्टी से ज्योत्सना गोंड और बीएसपी से दोदराम चुनावी मैदान में है। समाजवादी पार्टी ने यहां पर पहले राकेश कश्यप को टिकट दिया था, उन्होंने अपना नामांकन भी कर दिया, लेकिन तकनीकी वजह से उनका पर्चा खारिज हो गया। तब फिर ज्योत्सना गोंड को अपना प्रत्याशी समाजवादी पार्टी ने बना दिया। और अब इसके बाद रुख करते हैं तराई इलाके की लखीमपुर खीरी सीट से। नेपाल से जुड़ा हुआ ये जिला है। यहां पर बीजेपी से केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा टेनी चुनावी मैदान में है। समाजवादी पार्टी ने पूर्व विधायक उत्कर्ष वर्मा मधुर और बीएसपी ने अंशय कालरा को चुनावी मैदान में उतारा है। अंशय कालरा वही हैं जिन्हें पहले बीएसपी ने गाजियाबाद से टिकट दिया था, लेकिन फिर बाद में इनका टिकट काट दिया गया। अब इन्हें लखीमपुर खीरी से प्रत्याशी बनाया गया है। अजय मिश्रा टेनी विवादित नेता रहे हैं, कई वजहों से चर्चा में रहे हैं। पिछले ही साल 2023 में एक हाईकोर्ट ने इन्हें बरी किया था 2000 में, सन 2000 में हुए प्रभात गुप्ता हत्याकांड से।
तिकुनिया कांड जो देश भर में चर्चित रहा था, उस कांड में इनके बेटे पर दर्ज मुकदमा इनकी लगातार इनके गले की फांस बना रहा है। टेनी की राह में जो रोड़े अटका रहे हैं वो कम उम्र में विधायक रह चुके उत्कर्ष वर्मा तो हैं ही उनके साथ मौजूद, लेकिन साथ ही दिल्ली के एनसीआर के बड़े कारोबारी अंशय सिंह कालरा वो भी यहाँ पर एक बड़ी चुनौती उनको पेश कर रहे हैं, क्योंकि वो पंजाबी वोटरों को लामबंद करके उन्होंने एक बड़ा मुकाबला किया है यहाँ पर। लखीमपुर खीरी से ही जुड़ी हुई है धौरारा संसदीय सीट, बाढ़ प्रभावित ये क्षेत्र रहा है। यहाँ पर बीजेपी से सिटिंग एमपी रेखा वर्मा वो जीत की हैट्रिक लगाने के लिए जमकर कोशिशें करती नजर आई हैं, तो समाजवादी पार्टी से टीम अखिलेश के सदस्य आनंद सिंह भदौरिया उनके सामने चुनौती पेश करते दिखाई दिए। बीएसपी ने ब्राह्मण कार्ड चला यहां पर श्याम किशोर अवस्थी को इस ब्राह्मण बाहुल्य सीट पर उतारा है। श्याम किशोर अवस्थी बीजेपी की रेखा वर्मा और आनंद भदौरिया समाजवादी पार्टी के इन्हें कड़ी टक्कर देते नजर आए। लखनऊ से सटी हुई सीट है सीतापुर संसदीय सीट। यहां से बीजेपी ने राजेश वर्मा को मैदान में उतारा है। वो जीत की हैट्रिक लगाने के लिए पसीना बहाते दिखाई दिए हैं। इनसे मुकाबले के लिए कांग्रेस ने राकेश राठौर को और बीएसपी ने महेंद्र यादव को चुनावी मैदान में उतारा हुआ है। यहां का चुनावी पहलू इस मायने में बड़ा दिलचस्प है कि ये तीनों ही प्रत्याशी राकेश राठौर, महेंद्र यादव के साथ ही राजेश वर्मा जो बीजेपी से हैं ही, ये तीनों पहले बीजेपी का हिस्सा हुआ करते थे। राकेश राठौर तो साल 2017 में बीजेपी के विधायक ही थे, बाद में बागी हुए, समाजवादी पार्टी में चले गए 2022 के चुनाव से पहले, उसके बाद फिर कांग्रेस में आ गए हैं, अब इंडी गठबंधन से चुनावी मैदान में है। महेंद्र यादव भी पहले बीजेपी में थे, अब बीजेपी से अलग होकर बीएसपी का हिस्सा बने हैं, उससे चुनाव लड़ रहे हैं। 2019 के चुनाव में ये तीनों बीजेपी के लिए खड़े हुए थे। अब यहाँ पर इंडी गठबंधन ने पहले नकुल दुबे को मैदान में उतारा था, मायावती के बड़े करीबी हुआ करते थे, कैबिनेट मंत्री थे उत्तर प्रदेश में, बाद में कांग्रेस में शामिल हो गए, पर इनका टिकट काट दिया गया। इसके बाद अब रुख करते हैं सीतापुर से हरदोई की तरफ। भक्त प्रहलाद की ये पौराणिक धरा है। यहां पर सियासी संग्राम बेहद कांटेदार दिखाई दिया है। बीजेपी ने राकेश जयप्रकाश रावत को चुनावी मैदान में उतारा है, पांचवी बार सांसद बनने के लिए प्रयासरत हैं, जबकि उन्हें रोकने के लिए समाजवादी पार्टी गठबंधन से उषा वर्मा और बीएसपी से भीमराव अंबेडकर वो एड़ी चोटी का जोर लगाते हुए नजर आए हैं इस सीट पर। हरदोई सीट पर उषा वर्मा तीन बार यहां पर सांसद रह चुकी हैं, मंत्री भी रह चुकी हैं। इटावा के जो निवासी हैं भीमराव अंबेडकर, ये बीएसपी के एमएलसी हैं, अभी तक थे। 5 मई को ही इनका कार्यकाल समाप्त हुआ है। अब ये सांसद बनने के लिए यहां पर मशक्कत कर रहे हैं। सीतापुर से जुड़ी हुई एक और सीट है मिश्रिख लोकसभा सीट। यहां पर नैमिषारण्य तीर्थ भी मौजूद है, बड़ा इसकी मान्यता है। यहां पर sitting MP Ashok Rawat BJP से चुनावी मैदान में चौथी बार सांसद बनने के लिए प्रयासरत हैं। उन्हें रोकने के लिए समाजवादी पार्टी से संगीता राजवंशी और बीएसपी से बी आर अहिरवार मुकाबला कर रहे हैं। यहां समाजवादी पार्टी ने पहले पूर्व मंत्री रामपाल राजवंशी को टिकट दिया था, उन्होंने मना किया तो फिर उनका टिकट बदलकर उनके बेटे मनोज राजवंशी को प्रत्याशी बना दिया।
मनोज राजवंशी ने भी जब मना कर दिया तो फिर उनकी पत्नी संगीता राजवंशी को टिकट दिया गया था। यहां भी समाजवादी पार्टी का खेमा खासे उहापोह में नजर आया कि किसको चुनाव मैदान में उतारे। खैर, अब बात करते हैं कानपुर और लखनऊ के बीच में स्थित उन्नाव संसदीय सीट की। यहां बीजेपी से साक्षी महाराज जीत की हैट्रिक लगाना चाहते हैं। फायर ब्रांड नेता रहे हैं, कई बयानों को लेकर इनके बयान सुर्खियों में छाए हैं। इनके मुकाबले के लिए समाजवादी पार्टी से अनु टंडन और बीएसपी से पूर्व पत्रकार रहे अशोक पांडे जोर आजमाइश कर रहे हैं। अब रुख करते हैं आलू बेल्ट फर्रुखाबाद का, जहां बीजेपी से सिटिंग सांसद मुकेश राजपूत को जीत की हैट्रिक लगाने से रोकने के लिए समाजवादी पार्टी ने cancer surgeon doctor Naval Kishore Shakya को चुनाव मैदान में उतारा है, तो बीएसपी से क्रांति पांडे ये ब्राह्मण कार्ड के तौर पर यहां पर रस्साकशी करते हुए दिखाई दे रहे हैं, मुकाबला करते हुए दिखाई दे रहे हैं। इस सीट पर बीते दिनों पूर्व केंद्रीय मंत्री सलमान खुर्शीद की भतीजी मारिया आलम खान ने सपा प्रत्याशी के समर्थन में जब एक सभा हो रही थी उसमें बोलते हुए वोट जिहाद की बात कह दी थी। इससे खासा हंगामा खड़ा हुआ था। बीजेपी को खासतौर से मौका मिला था आ, हमला करने का, आ, घेरने का समाजवादी पार्टी को। खैर, अब बात करते हैं सैफई परिवार की। उनका पैतृक जिला जो सैफई है वो इटावा जिले में है और इटावा ये संसदीय सीट रिजर्व है। यहाँ से बीजेपी ने सिटिंग सांसद रामशंकर कठेरिया को मैदान में उतारा है, तो समाजवादी पार्टी से जितेंद्र दोहरे और बीएसपी से सारिका सिंह चुनावी मैदान में मुकाबला कर रही हैं। कानपुर की अकबरपुर संसदीय सीट बेहद अहम है। यहां बीजेपी ने देवेंद्र सिंह भोले से मुकाबले के लिए समाजवादी पार्टी के बीजेपी से देवेंद्र सिंह भोले मौजूद हैं, समाजवादी पार्टी के राजा रामपाल और बीएसपी ने ब्राह्मण कार्ड यहां पर भी चला है, राजेश द्विवेदी को चुनावी मैदान में उतारा है। मुश्किलें पेश की हैं बीजेपी और समाजवादी पार्टी के सामने। तराई क्षेत्र का एक और जिला है बहराइच। यहां बीजेपी ने डॉक्टर आनंद गौड़ को अपना प्रत्याशी बनाया है, वो भाग्य आजमा रहे हैं। ये दरअसल अभी तक सिटिंग सांसद थे अक्षयवर लाल गौड़, उनके इकलौते बेटे हैं। इनसे मुकाबला करने के लिए समाजवादी पार्टी की तरफ से यानी इंडी गठबंधन की तरफ से रमेश गौतम चुनावी मैदान में है, बीएसपी से ब्रजेश सोनकर हैं। ब्रजेश सोनकर दरअसल लखनऊ विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं। अब शिक्षा जगत के बाद अब सियासत में भी दांव आजमा रहे हैं। चौथे चरण की हाट सीटों सीटों में जो सीटें हैं उनमें से दो सीटें बड़ी अहम हो जाती हैं, कानपुर और कन्नौज। तो कानपुर की पहले बात करते हैं। यहां से बीजेपी ने पूर्व पत्रकार रमेश अवस्थी को अपना प्रत्याशी बनाया है, तो उनके सामने कड़ी चुनौती पेश कर रहे हैं बीएसपी के कुलदीप भदौरिया और कांग्रेस के आलोक मिश्रा। यहां पर खुद पीएम मोदी ने रोड शो किया था बीजेपी के पक्ष में माहौल बनाने के लिए। तो सात साल बाद यहां पर दो लड़कों की जोड़ी यानी अखिलेश यादव और राहुल गांधी एक साथ चुनावी मंच पर नजर आए थे। मायावती ने भी यहां पर जनसभा करके हुंकार भरी थी और बीजेपी के साथ ही समाजवादी पार्टी इंडी गठबंधन को भी आड़े हाथों लिया था, अपने प्रत्याशी के पक्ष में माहौल बनाया था। अब चौथे चरण की जिस सबसे अहम सीट पर सबकी निगाहें लगी हुई हैं उसकी बात जरूर कर लेते हैं, वो है कन्नौज संसदीय सीट, जहां पर बीजेपी के सिटिंग एमपी सुब्रत पाठक से मुकाबले के लिए खुद सपा सुप्रीमो अखिलेश यादव चुनावी मैदान में है। पहले अखिलेश यादव ने यहां पर जो फैसला किया था कि अपने भतीजे और लालू प्रसाद यादव के दामाद तेज प्रताप यादव, इनको चुनावी मैदान में उतारा था। उनके नाम का बाकायदा ऐलान किया गया था, लेकिन फिर रणनीति बदली गई और खुद सपा सुप्रीमो चुनावी मैदान में उतर गए सुब्रत पाठक से मुकाबला करने के लिए। ये गढ़ रहा है, यहाँ पर डिंपल यादव भी यहाँ से सांसद रही थी, यहाँ से हारी भी थी, तो ये एक बड़ा गढ़ रहा था। तो बीएसपी ने कानपुर के कारोबारी इमरान बिन जाफर को यहाँ चुनावी मैदान में उतार दिया है, जिससे यहाँ का मुकाबला बेहद कांटेदार हो गया है। बहरहाल चौथे चरण में जनता ईवीएम में क्या जनादेश दर्ज कर रही है, इसे लेकर सभी सियासी दलों की धड़कनें बढ़ी हुई हैं। चूंकि इस चरण की सभी सीटों पर बीजेपी काबिज रही है 2019 में, लिहाजा उसके सामने अपनी ये सभी सीटें बरकरार रखने की एक बड़ी और कड़ी चुनौती मौजूद है। तो वहीं विपक्षी खेमे के सामने यहां पर खाता खोलने की भी एक जटिल इनका इम्तिहान हो रहा है। अब यहां पर सियासी पकड़, रसूख, साख, विश्वसनीयता, जनता पर पकड़, जनता में पैठ, ये तमाम मुद्दों का इम्तिहान हो रहा है। एक रस्साकशी होती हुई दिखाई दे रही है। सारे दलों में त्रिकोणीय संघर्ष तो दिखाई ही दे रहा है। कौन यहाँ शह पाता है, कौन मात पाता है, इसके लिए इंतजार करना होगा 4 जून का। पर आप इस चरण की हर सीट के चुनावी ब्यौरे को जानने समझने के लिए बने रहिए PTC News उत्तर प्रदेश के साथ। नमस्कार।